Welcome back to my channel. नमस्कार दोस्तों, Andy Classes में आपका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, I hope कि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा। अगर नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जो प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड की जाए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए उसकी। चलिए शुरुआत करते हैं। 27 मार्च पहली शिफ्ट में जो एग्ज़ाम हुआ उसकी रिव्यू की। शिक्षा और करिकुलम, शिक्षा और करिकुलम जो है वो कौन सी भाषा से लिया गया शब्द है? शिक्षा और करिकुलम जो है वो कौन सी भाषा से लिया गया शब्द है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो लैटिन से लिया गया शब्द है ये, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। L A D device, LED device की फुल फॉर्म पूछी गई थी। लेड डिवाइस की फुल फॉर्म पूछी गई थी, तो लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होता है लेड डिवाइस। ये क्वेश्चन पूछा गया था। स्मृति और कल्पना कौन सी अवस्था में होते हैं? स्मृति और स्मृति और कल्पना जो है वो कौन सी अवस्था में होते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया था आज के एग्जाम में। ग्लोबल फोरम इंडेक्स इंडिया की रैंक पूछी गई थी। ग्लोबल फोरम इंडिया की जो रैंक थी इंडेक्स में, ग्लोब जो इंडेक्स है ग्लोबल फोरम इंडेक्स, इसमें इंडिया की रैंक कितनी है वो पूछी गई थी। तो अगर आपने कल शाम को जो 26 मार्च का 3rd shift का एग्ज़ाम अगर देखा है उसमें भी जो है इंडिया की रैंक पूछी गई। तो अब जो है पैटर्न चेंज हो रहा है रैंक्स की तरफ कि जो ग्लोबल लेवल पे जो रैंक्स दी जाती हैं अलग-अलग में, चाहे वो फूड में हो, चाहे वो हैप्पीनेस में हो, चाहे वो किसी कौन कोई भी इंडेक्स की रैंकिंग है वो दी जाती है, तो उसके ऊपर क्वेश्चन अब आ रहे हैं। तो आप जो है ग्लोबल इंडेक्स रैंकिंग जो है उसके बारे में भी इंडिया के बारे में पढ़ के जाइएगा अच्छे से। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने साल का होता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा जम्मू कश्मीर का नृत्य कौन सा है, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जम्मू कश्मीर का नृत्य कौन सा है, ये क्वेश्चन पूछा गया। रोट लर्निंग वाले जो हैं 6 से 7 क्वेश्चन पूछे गए थे। रोट लर्निंग का जो है इसके जो है सात छः से सात क्वेश्चन पूछे गए। इंग्लिश में जो है 3 एरर के क्वेश्चन आए, पैसेज से 5 इन और पैसेज आसान था काफ़ी। इनकरेक्टली स्पेलिंग के ती-, 2 क्वेश्चन आए, आइटम से 2 क्वेश्चन आए और एक सिनोनियम्स का आया था और एक एंटोनियम्स का आया था, और स्टेटमेंट इंप्रूव करने के 2 क्वेश्चन आए थे। तो ये इंग्लिश से कुछ पूछा गया। मैथ जो है एवरेज से क्वेश्चन आया, सिंप्लिसिटी से, रेशो से, टाइम एंड डिस्टेंस से, परसेंटेज से और से, एक जो है सिंपल, अ, मैथ से जो क्वेश्चन आया, और एक ऐसे जो zero point triple zero six two five का परसेंटेज निकालना था। एक्चुअल में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए मैथ में वो हम अगली स्लाइड में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगला लिवेबिलिटी में अगर देखा जाए तो पहले नंबर पर भारत का कौन सा शहर है, तो वो है बेंगलोर, जिसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया आज। 5 से 6 क्वेश्चन जो है वर्क एजुकेशन से पूछे गए। जीके में जो है आइलैंड, करेंसी और ये इनके ऊपर क्वेश्चन पूछे गए। क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए अगली स्लाइड में डिस्कस करेंगे। हिंदी में वाक्य पूछे गए, विशेषण, इजी पैसेज रहा ये, ये और चीन की मुद्रा युआन जो होती है उसके बारे में पूछा गया था कि कौन सी मुद्रा है वहाँ के। रीजनिंग में मैचिंग वाला क्वेश्चन भी पूछा गया था।
ठीक है, अब थोड़े से क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। रेशो में जो क्वेश्चन पूछा गया उसमें था कि ए बी सी अगर सात रेशो तीन रेशो पाँच रेशो में है, मंथली पेमेंट है अगर उनकी, तो इनके पेमेंट में अगर पंद्रह परसेंट, दस परसेंट और पाँच परसेंट का इंक्रीमेंट कर दिया जाए तो उनकी न्यू सैलरी का रेशो क्या होगा। तो ये क्वेश्चन आया आज के एग्जाम में, रेशो से जो क्वेश्चन आया। और दो साल का जो है कंपाउंड इंटरेस्ट पूछा गया था, स्टेटमेंट दी हुई थी, उसमें दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना था। टाइम एंड वर्क से जो क्वेश्चन आया उसमें तीस आदमी और पचास वुमन, मतलब आदमी और औरतें, तीस आदमी और पचास औरतें एक काम को बहत्तर दिन में करते हैं, तो बताओ पंद्रह आदमी पच्चीस औरतें जो हैं उस दिन को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। ये क्वेश्चन जो है टाइम एंड वर्क से पूछा गया था। रेशो का एक क्वेश्चन और था, ए रेशो बी अगर पाँच रेशो तीन है तो A plus B ratio A minus B निकालना था। तो ये <clears throat> ए, ए की और बी की रेशो दी गई थी और फाइंड करना था ए प्लस बी और ए माइनस बी की रेशो क्या रहेगी, ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्यूब का कॉर्नर साइज दिया हुआ था 4.41, तो उसका सरफेस एरिया निकालना था कौन का, तो मैथ से जो है ये क्वेश्चन पूछे गए। एग्जैक्टली ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आज पूछे गए। इसके अलावा पूर्व बाल्यावस्था के ऊपर क्वेश्चन पूछे गए, खेल आयु कितनी होती है ये क्वेश्चन पूछे गए। चेस के खेल, चेस में पहले भी क्वेश्चन आ चुका है और आज भी जो है चेस के खेल से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया। अशोक चक्र में जो है कितनी तिलियाँ होती हैं, तो चौबीस तिलियाँ होती हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया। फर्मेंटेशन से एक क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा एल्यूमिनियम के बर्तन में खाना क्यों नहीं बनाना चाहिए, ये क्वेश्चन पूछा गया था। आई ए ए एफ की फुल फॉर्म क्या होती है, ये क्वेश्चन पूछा गया। International association of athletics federation जो है वो आई ए ए एफ की फुल फॉर्म होती है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। R T E act two thousand nine, nineteen eighty six, इन सब के ऊपर जो है क्वेश्चन पूछे गए। इनमें से एक चार ऑप्शन दिए गए थे, उसमें से एक पूछ-, पूछा गया था इनमें से किस में बालक एक्टिव क्रिया में होता है, इसमें बालक जो है एक्टिव क्रिया में होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया। <clears throat> ऑटोनॉमी वर्सेस डाउट में क्या होता है, ऑटोनॉमी वर्सेस डाउट में क्या होता है, तो autonomy versus shame and doubt जो है वो सेकंड स्टेज एरिक्सन थ्योरी का है और इसमें जो है शेम होता है। ठीक है, एरिक्सन थ्योरी से ये क्वेश्चन पूछा गया था। इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट कौन सी स्टेज होती है ये पूछा गया था। इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट कौन सी स्टेज होती है ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो थर्ड स्टेज होती है एरिक्सन थ्योरी की ये। और इसके अलावा अब मैं अब जो है निचोड़ बताने वाला हूँ इस स्लाइड में कि क्या क्या एक्चुअल में कौन कौन से सेक्शन से आया। तो एरिक्सन के बहुत सारे क्वेश्चन आए, जैसे कि हमने देखा भी है, दो क्वेश्चन हमने डिस्कस भी किए हैं। वर्क एजुकेशन और हेल्थ एजुकेशन से क्वेश्चन पूछे गए। एज पूछी हुई थी काफ़ी सारी, मतलब एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन रहे। टीचर्स का रोल पूछा गया बहुत सारे क्वेश्चंस में। क्यूरिकुलम के क्वेश्चन जैसे कि हमने स्टार्टिंग में लिया था कि क्यूरिकुलम कौन सी भाषा से लिया गया है। काउंसलिंग का एक क्वेश्चन पूछा गया था। अडल्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए थे। एन पी ई दो हज़ार बीस से एक ईजी से क्वेश्चन, दो क्वेश्चन पूछे गए थे। और पार्ट ए की अगर हम बात करें तो रफ डाउन्स जो जे रफ डाउन्स जो कि जे एंड के का है उसके बारे में पूछा गया था। एक दो अवार्ड से क्वेश्चन पूछे गए थे। इंडेक्स का क्वेश्चन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आइलैंड से एक क्वेश्चन पूछा गया था। डेल्टा का भी एक कौन सी नदी का कौन सा डेल्टा है इस करके कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। करेंसी जो हमने डिस्कस किया चाइना की करेंसी पूछी गई थी। सेकंड बैटल ऑफ पानीपत जो कि पंद्रह सौ छप्पन में लड़ेगी उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये कुछ क्वेश्चंस जो हैं आज के एग्जाम में पूछे गए और उसी हिसाब से आप पैटर्न डिसाइड कर लीजिए। पैटर्न मेरे हिसाब से थोड़ा सा डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ता जा रहा है। जीके सेक्शन लगा लीजिए या कोई भी सेक्शन लगा लीजिए, सभी सेक्शन में डिफ़िकल्टी लेवल थोड़ा सा बढ़ रहा है। तो आप थोड़ा सा ध्यान से पैटर्न देखते हुए सभी आज तक जितने एग्जाम्स हुए हैं सभी का पैटर्न मेरे वीडियो चैनल पर अवेलेबल अवेलेबल है। आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर चाहें तो देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बने रहिए मेरे साथ।